हलो एवरीवन नमस्ते एंड वालकम बैक तो मैं चानल जोई टॉक्स वार में उजोती और मैं आज आपके साथ शेर करने वाली हूँ ब्राइडल केर रूटीन यह एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और प्लाव वेडिंग सेजन भी आने ही वाला है बहुत सारे नॉवेंबर बैस का एंड चीजों का ड़ेका कैसे कर सकते हैं तो गाइस यह रूटीन से भी जाधा इमपोर्टन चीज में आपके साथ शादी हो रही होती है तो आप और बहुत सारे दुनिया भर की चीजों को अपको अर्रेडी टेंशन होगा और फिर आपको अपनी कार निए और अप पहले पने अगर आपको बहुत जादा पीमपल्स है, अगर आपको यह सारी चीजा बहुत जादा बॉदर करें तो इस अख बहुत बहुत नहीं करनी चाहिए तो उसलिए आपको पहले तो stress बिल्कुल भी ने लेना stress नहीं लेकर जो आपके face पे जो glow आने वाला है ये सारे रुटीन से भी सबसे अलग होगा रुटीन से भी ज्यादा इंपोर्टीन है कि आपको सबसे जादा पानी पीना है और अपने खाने पीने के ओपर ध्यान देना है ये सारे चीज़े आप करेंगे तो वैसे ही आपके face पे glow आजाएगा आपको इसे सारे चीज़ों की जरुवत ही नहीं पड़ेगी बस आपको अंदर से खूश रहना है और ये रुटीन फॉलो करना है तो लेट्स गेट चाटिट फर्स टर्ट के लिए हमें चलिए होगा बेसन बेसन को अच्छी तरह से अपने हातें में लेकर इसके ऊपर थुड़ा सा पानी त्री टू फॉर ड्रॉप्स ओफ वाटर एड करकर अप इसे अपने face पर मसाज करना है इसे यह face wash लगाते हैं वैसे ही इसे आपको आपके face पर लगाना है और इसके बाद आपको आपका face wash कर लेना है अगर आपके skin बहुत जादा dry है तो आप soap यूज करना avoid कर दीजिए और उसके जगे पर basin यूज करना start कर दीजिए आप देखिए उसके बाद जो आपके face पर जो glow आएगा और जो difference आएगा वह जो भी आपको बहुत जादा करती है आपके face पर वह सारी चीजों से यह बहुत ही जादा help करेगा reuse करने में उसके बाद हमें चाहिए हो टमैटो टमैटो को अची तरह से इसका juice निकाल दीजिए आप half tomato का भी उसकर सकते है या फिर पूरा one tomato का भी उसकर सकते और फिर उसके बाद आप में चाहिए होगा करना है और इसके बाद इसको अची तरह से मिक्स कर देने के बाद इसको अपको अपने face पे लगा देना है टमैटो और हनी के लाच को small होने में आपकी help होगी आपके जो आइकनी के मार्क से थोड़े थोड़े रिद्यूस और इसको 15-20 मिनिक तक अपने face पे लगना है और वाच कर देना है आपको यह मास्क आप दिन में दो बार भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर सिफ इवनिंग में अप्लाई कर सकते हैं और जो मैं आपके साथ शेयर की है first and second उसे आपको regularly करना है तो ही आपको difference नजर आएगा अगर आप आफ्ट और नून में खहीं बाहर जार प्राइडर के रूटीन में हमें एक और एक चीज की हमें हमारे फीट्स के भी क्यार करने चाहिए इसलिए मैं आपके साथ यह step share कर विए प्राइडर के लिए मैं आपके साथ यह step share कर दो अपको कच्छा दूद ले लेना और कच्छे दूद को आपको थोड़ी तर के लिए गरम कर लेना अच्छे तरह से आपका दूद गरम होने जाने के बाद इसे आपको एक टब में आइड करना है और फिर उसके बाद आपको इ इसके अंदर डाल लेना और फिर इसको आपको आपके पैरोग इसके अंदर 15-20 मिनिट्स के ले लखना है और इसके बीच में आपको आपको फीट्स को रिलाक्स करना है या आप अपने हाथों के हेल्प से मसाज कर सकते हैं या जोभी डर्ट है वो सारी चीज़ी क्लीन कर सक अच्छी तरह से और फिर उसके बाद आपको आपका लेक्स बॉश करके बाहरा जाना है इसे आपको रेगिलरली नहीं बट अगर आप इसे वीक में थ्री टाइम भी करेंगे तो भी चलेगा तो गाइस यह था मेरा ब्राइडल केर रुटीन फ्लीज इसे जैसे मैं आपको बताया है वैसे फॉलो करी हो और फिर आप डिफरेंस देखिंगे यह तो ते तो यह वीडियो को एक लाइप अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नी किया अगर आप मेरे चैनल पर न सके और गाइस में मिलती हूँ आपको मैंने नेक्स वीडियो में लेकिन अगर आपके कोई भी वीडियो के रिक्वेस्ट इतो प्लीज मुझे नीचे कॉमें इसे ज़रूर बनाऊंगी और मैं मिलती हूँ आपको मैंने नेक्स वीडियो में बापाई